अगला प्रश्न है, निम्नलिखित समुच्चयों में से कौन परिमित और कौन अपरिमित है? तो आप जानते हैं कि परिमित समुच्चय ऐसा समुच्चय है जिसमें अवयवों की संख्या सीमित होती है और अपरिमित समुच्चय ऐसा समुच्चय है जिसमें अवयवों की संख्या असीमित होती है। तो पहला है वर्ष के महीनों का समुच्चय। तो एक वर्ष में 12 महीने होते हैं, तो इस तरीके से वर्ष में जो महीने हैं 12 वह गिनने योग्य है या फिर संख्या जो है वो सीमित है। इस वजह से वर्ष के महीनों का जो समुच्चय होगा यह परिमित समुच्चय होगा। दूसरा है x such that x belongs to n और x एक अभाज्य संख्या है। ये भी यह अपरिमित समुच्चय का उदाहरण है। जैसे कि संख्या रेखा में, में जो संख्याएं होती है, यहाँ पर x belongs to n कहा गया कहा गया है, तो ये यहाँ से वन टू थ्री इस तरीके से जो संख्याएं हैं उसमें x अभाज्य संख्या है, तो उस समुच्चय में आ जाएगा एक तीन पाँच सात ग्यारह तेरह, इस तरीके से ये संख्या जिसका अंत नहीं है। तो इस तरीके से इस समुच्चय का अगर हम अवयवों को लिखें तो ये कभी खत्म नहीं होगा। तो इस तरीके से ये जो समुच्चय है यह अपरिमित समुच्चय का उदाहरण है। इसी प्रकार तीसरा प्रश्न है x such that x belongs to n और x विषम संख्या है। तो यहाँ पर यदि इसे हम एक समुच्चय का नाम दे दें c, तो यहाँ पर जो भी अवयव मिलेंगे वो मिलेगा एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह, इस तरीके से अवयव हमें मिलते जाएंगे, यह कभी खत्म नहीं होगा। तो इस तरीके से यह जो समुच्चय है यह अपरिमित समुच्चय का उदाहरण है। चौथा प्रश्न, y अक्ष के समांतर रेखाओं का समुच्चय। तो आपने निर्देशांक पद्धति पढ़ा हुआ है, यहाँ पर ये x, x डैश अक्ष और ये y और y डैश अक्ष, y अक्ष के समांतर रेखाओं का समीकरण।
वाई अक्ष के समांतर रेखाओं का समुच्चय। तो इस तरीके से इस रेखा के समांतर आप राइट साइड पे अनगिनत समांतर रेखाएँ खींच सकते हैं और इसी तरीके से आप लेफ्ट साइड पे इस अक्ष के समांतर रेखाएँ खींच सकते हैं। तो ये इतनी रेखाएँ जिसे हम गिन नहीं सकते या दूसरे शब्दों में कह सकते हैं ये जो रेखाएँ हैं ये अपरिमित है। तो इस तरीके से यह जो समुच्चय है यह अपरिमित समुच्चय का उदाहरण है। अगला प्रश्न देखते हैं। X is such that x belongs to n और x minus one x minus two equal to zero. तो x जो है वो प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय का एक अवयव है और ये समीकरण को संतुष्ट करता है। तो x minus one into x minus two equal to zero है, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा x minus one equal to zero, यहाँ से मिलेगा x equal to one. इसी तरीके से x minus two equal to zero और मिलेगा x equal to to. तो यहाँ पर x के सिर्फ दो मान हैं, वन और टू। तो हम ये कहेंगे कि ये जो समुच्चय है इसमें हमें एक और दो, सिर्फ दो अवयव है। तो इस तरीके से यह जो दिया गया समुच्चय है यह परिमित समुच्चय का उदाहरण है। अगला प्रश्न है रिक्त समुच्चय पहचानिए, या जो दिए गए प्रश्न है उसमें हमें पहचानना है कि कौन सा जो समुच्चय है वह रिक्त समुच्चय का उदाहरण है। तो पहला है x such that x एक प्राकृत संख्या है और x का मान x is less than five और साथ ही x is greater than six. X इस प्रकार है कि x एक प्राकृत संख्या है और x is less than five है और x is greater than six है। तो देखिए कि यदि एक संख्या रेखा लें तो हमें जो संख्या मिलेगी ये one two three four five six, ये इस तरीके से आगे बढ़ती जाएगी। लेकिन एक प्राकृत संख्या कही गई है तो यहाँ से स्टार्ट होता है one two three four five six seven eight nine, इस तरीके से जाएगा। लेकिन यहाँ पर फाइव और सिक्स के बीच में कही गई है, तो पाँच और छः के बीच में तो कोई भी प्राकृत संख्या नहीं मिलेगी। तो इस वजह से यह जो समुच्चय है इसे हम लिख सकते हैं इक्वल टू फाइव या फिर एम्प्टी सेट या नल सेट। तो ये जो उदाहरण है ये रिक्त समुच्चय का उदाहरण है। दूसरा प्रश्न है दो से भाज्य विषम प्राकृत संख्याओं का समुच्चय।
देखिए, कोई संख्या यदि दो से विभाजित होगी तो वह विषम संख्या तो बिल्कुल नहीं होगी। तो इस तरीके से यहाँ पर जो हमें समुच्चय मिलने वाला है वह एक एम्प्टी सेट है या फिर रिक्त समुच्चय है, इसमें हमें कोई भी अवयव नहीं मिलने वाला है। तो इस तरीके से ये दिया गया प्रश्न है, यह भी रिक्त समुच्चय का उदाहरण है पहले की तरह। अगला प्रश्न है, x इस प्रकार है कि x square equal to four और x विषम संख्या है। देखिए, x square equal to four को जब आप हल करेंगे तो मिलेगा x equal to plus minus two. तो प्लस माइनस टू का मतलब यहाँ पर टू आ रहा है, ये विषम तो नहीं है, टू जो है ये सम संख्या है। तो इस तरीके से ये जो समुच्चय हमें मिल रहा है ये भी इक्वल टू फाइव है, या फिर आप कह सकते हैं कि यह एक रिक्त समुच्चय है। बताइए कि a equal to be है क्या अथवा नहीं। तो पहला प्रश्न है set A equal to one two three और सेट बी है थ्री टू वन। तो समुच्चय में हम अवयवों को किसी भी क्रम में लिख सकते हैं, क्रम महत्वपूर्ण नहीं है। दूसरी बात है अवयवों की पुनरावृत्ति नहीं होती है। तो यहाँ पर वन टू थ्री है और यहाँ पर भी वन टू और थ्री है। तो दो समुच्चय समान समुच्चय कहलाते हैं यदि उनमें अवयवों की संख्या बराबर हो। और दूसरी बात ये कि ए का प्रत्येक अवयव बी का भी प्रत्येक अवयव हो, या फिर बी का प्रत्येक अवयव ए का प्रत्येक अवयव हो। तो यहाँ पर ए का प्रत्येक अवयव बी का प्रत्येक अवयव है और बी का प्रत्येक अवयव ए का प्रत्येक अवयव है। तो इस तरीके से पहले प्रश्न के लिए हमें मिल रहा है कि ए इक्वल टू बी। दूसरा प्रश्न देखते हैं, a equal to x, x इस प्रकार है कि x संख्या 10 का गुणज है और b equal to ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty and so on, इस प्रकार है। तो देखिए यहाँ पर ये जो a है ये समुच्चय निर्माण रूप में लिखा गया है। तो यदि इसे हम लिखें तो लिख सकते हैं a equal to ten, twenty, thirty, forty, इस तरीके से आगे अवयव हमें मिलते जाएंगे। लेकिन b हमें जो दिया गया है वो है ten, fifteen, twenty, twenty five and so on. तो यहाँ पर समुच्चय b में फिफ्टीन है, ट्वेंटी फाइव है, इस तरीके से आगे भी अवयव मिलेंगे जो कि समुच्चय A में शामिल नहीं है। तो इस तरीके से दूसरे प्रश्न के लिए A और B बराबर नहीं है। इसमें अगला प्रश्न है A equal to x और x इस प्रकार है कि x शब्द follow F O double L O W का एक अक्षर है।
और बी के अवयव वाई है और वाई जो है शब्द डब्ल्यू ओ एल एफ का एक अक्षर है। तो दोनों के दोनों समुच्चय निर्माण रूप में लिखे गए हैं। इसे हम रोस्टर या टेबुलर फॉर्म पे लिख लेते हैं। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, ए इक्वल टू शब्द F O double L O W का एक अक्षर है। हम जानते हैं कि समुच्चय में अवयवों की पुनरावृत्ति नहीं होती, तो पहले हम एफ को लिख लेंगे, फिर ओ दो बार आया है तो हम इसे एक बार लिख लेंगे, एल भी दो बार आया है एक बार लिख लेंगे, और डब्ल्यू एक बार आया है इसे हम लिख लेंगे। अब आ जाते हैं सेट बी पर। वाई शब्द डब्ल्यू ओ एल एफ का एक अक्षर है, तो बी इक्वल टू हम लिख सकते हैं, पहला अवयव है डब्ल्यू, दूसरा है ओ, तीसरा है एल और चौथा है एफ। इसमें अवयवों की पुनरावृत्ति नहीं होती है। तो यहाँ पर देखिए ये ओ है, ये एल है और ये डब्ल्यू है और ये एफ है। दोनों की कार्डिनलिटी या दोनों में अवयवों की संख्या, दोनों समुच्चयों में अवयवों की संख्या बराबर है। ए का प्रत्येक अवयव बी का प्रत्येक अवयव है और बी का प्रत्येक अवयव ए का प्रत्येक अवयव है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि A is a subset of B और B is a subset of A. तो इन दोनों से हम ये निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि ए और बी दोनों समान समुच्चय हैं। अगले प्रश्न में बताना है कि कथन सत्य है अथवा असत्य। तो इसमें से पहला प्रश्न है, एक समुच्चय दिया गया है एक दो तीन और सबसेट या उपसमुच्चय का चिन्ह यहाँ पर लगा हुआ है और यहाँ पर है वन थ्री फाइव। तो देखिए यहाँ पर भी तीन अवयव है, यहाँ पर भी तीन अवयव है, लेकिन यहाँ पर वन टू थ्री है और यहाँ पर वन थ्री फाइव है। तो यहाँ पर एक अवयव टू ऐसा है जो कि इसमें उपलब्ध नहीं है। तो इस तरीके से ये जो चिन्ह है यह यहाँ पर उपयोगी नहीं होगा, क्योंकि ये इसका सबसेट नहीं है, इसलिए यह जो कथन है यह असत्य है। दूसरे प्रश्न पर चलते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है एक एकल समुच्चय है या सिंगलटन सेट है जो कि सबसेट है ए बी सी का, ऐसा एक कथन है। तो ए एक अवयव है जो कि इस सेट में भी है, तो इस तरीके से ये जो सेट का अवयव है या सेट है वो इस समुच्चय में शामिल है। ए एक समुच्चय है जिसमें एक ही अवयव है और ये अवयव यहाँ पर उपस्थित है। तो इस तरीके से हम कहेंगे कि यह जो कथन है यह सत्य है। तीसरा प्रश्न है, ए बी सी एक समुच्चय है और यहाँ पर कहा गया है कि यह उपसमुच्चय नहीं है सी डी ई एफ के।
देखिए यहाँ पर ए बी सी तीन अवयव है, तो यहाँ पर सी सिर्फ एक अवयव इस समुच्चय का यहाँ पर उपस्थित है। इस वजह से यहाँ पर ये साइन लगा हुआ है कि यह, यह इसका उपसमुच्चय नहीं है। तो इस तरीके से यह कथन सत्य है। ध्यान दीजिए यहाँ पर उपसमुच्चय है का चिन्ह है, यह भी उपसमुच्चय है का चिन्ह है, और यहाँ पर उपसमुच्चय नहीं है का चिन्ह है। तो यह निष्कर्ष पर आते हैं कि यह जो समुच्चय है वह इस समुच्चय का उपसमुच्चय नहीं है, जो कि उपयुक्त चिन्ह लगा है, इस वजह से यह कथन सत्य है। अगला प्रश्न है जिसमें एक समुच्चय है वन टू थ्री और कहा जा रहा है कि ये समुच्चय है, उपसमुच्चय है टू थ्री सिक्स का। तो देखिए वन एक ऐसा एलिमेंट है जो कि इस सेट पे नहीं है, टू और थ्री दो एलिमेंट तो यहाँ पर उपलब्ध है, लेकिन एक इसमें से एक अवयव है वन जो कि इस पे उपलब्ध नहीं है। इस वजह से यह कथन असत्य है। यह सबसेट या समुच्चय, सबसेट या उपसमुच्चय का चिन्ह है, तो इस तरीके से ये जो अवयव है वो इसमें शामिल नहीं है, इस वजह से यह कथन असत्य है। अगला प्रश्न है उपयुक्त चिन्ह लगाइए। तो पहला यह दिया गया है कि एक समुच्चय है फाई, एक समुच्चय है जिसमें दो अवयव हैं एक और तीन, दूसरा एक समुच्चय है बी, इसमें एक पाँच और नौ, ये तीन अवयव हैं, और सी एक समुच्चय है जिसमें एक तीन पाँच सात और नौ, इस तरीके से पांच अवयव दिए गए हैं। तो इसमें पहला प्रश्न है कि फाई और बी इसमें कोई संबंध है क्या? तो हमने ये पढ़ा है कि फाई जो होता है ये सार्वत्रिक उपसमुच्चय होता है, प्रत्येक समुच्चय का उपसमुच्चय होता है, तो इस वजह से हम यहाँ पर उपसमुच्चय का चिन्ह लगाएंगे। इसमें का दूसरा प्रश्न है ए और बी के बीच में, तो चलिए देख लेते हैं। ए में एक और तीन दो अवयव हैं, बी में एक तो है लेकिन ये जो तीन है ये इस पे उपलब्ध नहीं है, तो इस वजह से हम यहाँ पर चिन्ह लगाएंगे कि ए बी का उपसमुच्चय नहीं है। तीसरे प्रश्न पर चलते हैं, ए और सी के बीच में क्या संबंध है। देखिए ए में एक और तीन है, सी में एक और तीन दोनों अवयव हैं, ए के दोनों अवयव सी के समुच्चय के अवयव हैं, तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि ए जो है ये उपसमुच्चय है समुच्चय सी का। और इसमें चौथा प्रश्न है बी और सी के बीच में संबंध। तो देखिए बी में एक पाँच और नौ तीन अवयव हैं, तो सी में एक तो है, पाँच भी है और नौ भी है, तो एक पाँच नौ, बी के सारे अवयव ए के, बी के सारे अवयव सी के समुच्चय के अवयव हैं, तो इस तरीके से हम ये लिख सकते हैं कि बी जो है यह उपसमुच्चय है सी का। सी एक बड़ा समुच्चय है और बी उसके तुलना में एक छोटा समुच्चय है। चलिए अगला प्रश्न है, यहाँ पर भी इसी चिन्ह का प्रयोग करना है। सबसेट है और सबसेट नहीं है, इस चिन्ह का प्रयोग करना है। तो मान लेते हैं कि ए एक समुच्चय है, यहाँ पर ए बी और सी डी ये एक समुच्चय है और यह समुच्चय ए का उपसमुच्चय है, या फिर सी डी जो एक समुच्चय है वो ए में शामिल है, और एक अंतिम अवयव है ई। तो इसमें से पहला प्रश्न है सी डी क्या यह ए का उपसमुच्चय है? तो हाँ है। वे देखिए सी डी एक समुच्चय है और यह समुच्चय ए में शामिल है, इस वजह से यह जो कथन है यह सत्य है। इसमें दूसरा प्रश्न है C D belongs to A. देखिए यहाँ पर सी डी एक उपसमुच्चय है, सी डी एक समुच्चय की भांति व्यवहार कर रहा है, लेकिन यहाँ पर सी डी एक अवयव की भांति व्यवहार कर रहा है, और सी डी एक समुच्चय है जो कि ए में है, तो ये भी एक समुच्चय है और यह एक और समुच्चय का उपसमुच्चय है। तो इस तरीके से यह कथन भी सत्य है। ए जो है वो समुच्चयों का समुच्चय है, ए बी और ई ये तो एक एक एलिमेंट है, अवयव है, लेकिन सी डी ये जो है एक समुच्चय है। तो इस प्रकार ए समुच्चयों का समुच्चय है। तीसरा है ए बिलोंग्स टू ए। हाँ, ये ए जो स्मॉल ए है ये ए पे उपलब्ध है, इस वजह से हम कहेंगे कि यह जो कथन है यह सत्य है। फाई बिलोंग्स टू ए, तो थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि फाई या रिक्त समुच्चय प्रत्येक समुच्चय का उपसमुच्चय होता है, तो इस वजह से यह कथन भी सत्य है। अगला है phi is a subset of A. तो यहाँ पर फाई एक एलिमेंट है और यहाँ पर ये जो लिखा गया है सर्पाकार कोष्टक के अंतर्गत एक अवयव है फाई, तो इस तरीके से ये अपने आप में एक सेट है। तो हम जानते हैं कि phi is a subset of every set, या फिर फाई या रिक्त समुच्चय जो होता है प्रत्येक समुच्चय का उपसमुच्चय होता है। तो इस वजह से यह कथन भी सत्य है कि यह समुच्चय समुच्चय ए का उपसमुच्चय है। अगले प्रश्न में हमें लिखना है सभी उपसमुच्चय लिखिए। दूसरे शब्दों में दिए गए समुच्चय का हमें घात समुच्चय बनाना है। तो पहला एक समुच्चय दिया गया है ए, तो इसके जो उपसमुच्चय होगा देखिए, ये जो समुच्चय है, इसकी यदि कार्डिनलिटी की बात की जाए, मान लेते हैं कि ये कैपिटल ए के बराबर है तो कैपिटल ए में सिर्फ और सिर्फ एक अवयव है। तो किसी समुच्चय के उप उप समुच्चयों की संख्या टू का पावर एन होती है तो यहाँ पर टू का power one equal to two तो इस समुच्चय के उप समुच्चयों की संख्या दो होगी। तो हम ये जानते हैं कि फाई जो होता है यह रिक्त समुच्चय प्रत्येक समुच्चय का उपसमुच्चय होता है और ए अपने आप में खुद का या फिर प्रत्येक समुच्चय स्वयं का उपसमुच्चय होता है। तो इस तरीके से ये जो सेट हमें दिया गया था इसके दो उपसमुच्चय मिलेंगे, एक होगा फाई और दूसरा होगा सिंगलटन एलिमेंट ए। दूसरा प्रश्न है, मान लेते हैं कि ये सेट बी के बराबर है और ये है ए बी, तो इसका जो हमें उपसमुच्चय मिलेगा या फिर पावर सेट लिखने के लिए कहा जाए तो पी ऑफ बी हम ऐसा लिखेंगे इसे। तो पहला ये कि ए, दूसरा है बी और तीसरा है ए बी और चौथा है फाई। देखिए, इस समुच्चय की कार्डिनलिटी या इसमें अवयवों की संख्या दो है, तो अवयवों की संख्या जो होगी ये दो का घात एन होती है। दो का घात एन मतलब यहाँ पर एन का मान दो है तो दो का घात दो बराबर चार। तो इस तरीके से इस समुच्चय के उपसमुच्चयों की संख्या चार होगी। तो देखिए ये एक, दो, तीन और ये चार। तीसरा है फाई। फाई अपने आप में एक समुच्चय है और खुद का भी उपसमुच्चय है। तो इस तरीके से का उपसमुच्चय वह खुद होगा फाई। चौथा प्रश्न है, मान लेते हैं कि ये एक समुच्चय है टी, यहाँ पर हमें ए, बी और सी तीन अवयव दिया गया है। तो इसकी कार्डिनलिटी जो होगी ये तीन होगी, एक, दो, तीन, इसमें कुल मिलाकर के तीन अवयव हैं। तो इसमें अवयवों की संख्या, किसमें अवयवों की संख्या, पावर सेट ऑफ टी, इस समुच्चय के घात समुच्चय में अवयवों की जो संख्या होगी वो क्या होगी, दो का घात तीन। इस तरीके से कुल आठ अवयव हमें मिलने चाहिए। तो हम लिख सकते हैं कि ए बी सी का उपसमुच्चय जो होगा, इसमें पहले एक एक एलिमेंट को लिख लेते हैं, ए बी और सी, फिर दो दो की पेयरिंग कर लेते हैं, ए बी, बी सी और सी ए।
इसके बाद एक अवयव आएगा जिसमें वह खुद होगा, ए बी और सी, ए बी सी और एक फाइव। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। तो इस तरीके से ए बी सी एक समुच्चय है। इसके उपसमुच्चय, सभी संभव उपसमुच्चय हमने यहाँ पर लिखा हुआ है और यही इसके लिए उत्तर है।